मैं कार्यक्रम की शुरुआत करना चाहती हूं और इसके लिए मैं आमंत्रित करूंगी किसी और को नहीं, भारत सरकार के वित्त राज्य मंत्री डॉक्टर भागवत कराड साहब को। डॉक्टर साहब, मैं चाहूंगी कि आप स्क्रीन पर देश की जनता को अब आसान शब्दों में बजट समझाने के लिए स्टेज पर आए और प्रणय मेरे सहयोगी इस सेशन का संचालन करेंगे। दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
शुक्रिया रूबिका। और बीते करीब 24 घंटों से पूरे देश के मन में जन मन धन की बात चल रही है और जनबंधन 2022 के इस मंच से हम उन तमाम सवालों, उन तमाम आशंकाओं के जवाब सीधे सरकार से लेंगे। और हमारे साथ मौजूद हैं भारत के वित्त राज्य मंत्री डॉक्टर भागवत कराड, जो पेशे से सर्जन भी हैं। तो डॉक्टर साहब, मेरा पहला सवाल इसी चीज को लेकर है कि कोविड से भारत की अर्थव्यवस्था परेशान हुई, उसकी सेहत खराब हुई, आम आदमी की जेब भी महंगाई से कराह रही है। उम्मीद थी कि आपके दवाखाने से कुछ दवाई मिलेगी, कुछ नुस्खा मिलेगा जिससे राहत मिल सकेगी, लेकिन आपने अर्थव्यवस्था के लिए ताकत का टॉनिक तो दिया, लेकिन कोई पेन किलर नहीं दिया। तो क्या उम्मीद की जाए कि कोई पेन किलर मिलेगा जिससे कि उसकी फौरी तौर पर राहत मिलेगी लोगों को?
प्रणय जी, मैं आपको बताना चाहता हूं, कल लोकसभा में जो बजट पेश हुआ अत्यंत महत्वपूर्ण बजट है, क्योंकि ये बजट है, ये अमृत काल का बजट है। हम पूरे देश में आज़ादी के 75 साल मना रहे हैं और अगला 25 साल सोच के ये बजट बनाया है। जो कुछ बजट का स्ट्रक्चर जो बनाया है उसमें बहुत ही पैसे की उसमें भरोसा दिया है। और मैं बताना चाहता हूं, आम आदमी के लिए इस बजट में बूस्टर डोज बहुत ही अच्छी तरह से दिया है। आम आदमी का इनकम बढ़े, आम आदमी के जेब में पैसे आए और उसके जो बेसिक नीड्स है वो भी पूरी हुए, इसलिए इस बजट में बहुत ही अच्छा डोज दिया है। मैं बताना चाहता हूं, जो आम आदमी जहां काम करता है, आम आदमी के लिए जो काम की जगह है, जहां रोजगार मिलता है, वो एमएसएमई सेक्टर, इस यानी माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस। और माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए इस बजट में साढ़े चार लाख करोड़ का हिस्सा रखा है। और इसी के वजह से जो जो आत्मनिर्भर भारत के भारत बोल के जो स्कीम दी थी, इमरजेंसी क्रेडिट गारंटी स्कीम, तो वो उसको बढ़ोतरा देते हुए उसका डेट भी बढ़ाया, जो पहले बाईस इकतीस मार्च 2022 तक था, अभी थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 तक किया है। यानी एमएसएमई सेक्टर को बैंक से पैसा मिलेगा और जो बैंक से जो पैसा मिलेगा वो बैंक को गारंटी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने दिया है। इसका मतलब बैंक को भी सपोर्ट कर रहे हैं और बैंक एमएसएमई को सपोर्ट कर रहे हैं। और एमएसएमई मैं आपको बताना चाहता हूं, एमएसएमई सेक्टर को emergency credit lateral guarantee scheme के वजह से कम से कम, कम से कम, I am not exactly I am quoting, कम से कम एक करोड़, एक करोड़ उन्नीस लाख लोगों का रोजगार संभाला है। और उसी के साथ जो लोगों में जो जेब में पैसा आया है या इंडस्ट्री को जो पैसा मिला है तो उसको कोई भी गारंटी नहीं लगा है।
यानी आसान शब्दों में अगर कहें तो आपने आ, सीधे लोगों को पैसा देने की बजाय आपने उस सेक्टर को पैसा दिया है जहां से लोगों के जॉब जुड़े हुए हैं, ये कहना चाहते हैं?
बराबर, यस यस।
जी।
लोगों को जो ये इंडस्ट्री सेक्टर है उनको पैसा देने की वजह से लोगों को काम करने के लिए सुविधा मिल चुके हैं, रोजगार बढ़ चुके हैं और पैसा उनको मिल रहा है।
हम्म। सर, आ, सरकार ने कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ाया है बजट के अंदर, उसको लेकर काफी चर्चा हो रही है। थोड़ा सा स्पष्टीकरण आपसे मैं चाहूंगा कि सरकार ने पिछली बार भी साढ़े पांच लाख करोड़ के करीब कैपिटल एक्सपेंडिचर का लक्ष्य रखा था, लेकिन कैपिटल एक्सपेंडिचर सरकार के आ, की रफ्तार अक्सर कम हो जाती है, उतनी स्पेंडिंग नहीं हो पाती। इस बार आपने साढ़े सात लाख करोड़ रखा है, तो ये इंश्योर कैसे करेंगे कि ये स्पेंडिंग हो ताकि ये पैसा जो सरकार खर्च करना चाहती है वो बाजार में आए?
कैसा है, अगर 2021-22 का बजट आप पर देखें और 2022-23 का बजट में कंपेयर हम लोगों ने किया तो 2 लाख करोड़ का कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ाया। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ाया बोले तो ये 2 लाख करोड़ मार्केट में आने वाले हैं और ज़्यादा कैपिटल इन्वेस्टमेंट होने की वजह से यहाँ लोगों को रोजगार भी मिलने वाला है और अल्टीमेटली रोजगार मिले, काम मिले, जॉब मिले तो पैसा उनका तनख्वाह पब्लिक के जेब में जाएगा और उनको पैसा मिलेगा।
ABP News आपको रखे आगे।